स्वास्कार दोस्तों हमारी यूटूब चुनल एसन्सेट पर आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है आज से वीडियो हमारे स्पिर स्टेटर्स कुशन में से एक हुगा तो चली देखते हैं आज से कुशन क्या है हमारा इन्वर्स बहुत सारे मेश्ट्रों से भरा हुआ है और हम सभी को दूसरों ग्रोह के बारे में जानने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटर्ट रहते हैं बहुत ज़्यादा इच्षोग रहते हैं अगर हम बात करें इन्वर्स के बहुत सारे मेश्ट्रियों के बारे में तो भी więksृоздर्स सबसे बड़ा मेश्ट्री आता है ब्लैपे दुन आज की वीडियो मिं हम बात करने वाले हैं सबसे प्रैमेर्य फोकस करके ये black hole के बारे में तो चले लेगते हैं आज हैं क्या हो सकते हैं आज की सिविडियो में हम बात करने वाले हैं three basic questions के उपार सबसे पढ़ा है what is a black hole, secondly we'll see how the black hole form and third and finally we'll see what inside of a black hole so let's get started black hole by making some of the stars. स्टार्स को मिलाके यानि कि यह स्टार्स हम जो देखते हैं चोटे मोटे स्टार्स नहीं होते यानि कि यह स्टार्स होते हैं सन से भी तीन गुणा ज्यादा बड़े जब इतना बड़ा स्टार्स का फ्यूल जब खतम होना सुरू हो जाता है यानि कि उसका जो कोर्थ होते हैं वो थंडा होना सुरू हो जाते हैं तो इसका जो gravitational force of attraction जो की बहुत ही ज़्यादा powerful होगा वो shrink करना सुरू हो जाता है Let us suppose हमारे पूथफी का core जो की हमेशा एक temperature maintain करके रखता है उसका run out of fuel होना अभी बहुत ही ज़्यादा कम possibility है इसलिए आर्थ अभी तक stable बना हुआ है और scientist के research में यह पता चला है कि हमारे planets आर्थ का भी जो core है बहुत धिरे धिरे थंडा होना सुरू हो चुका है लेकिन घबराने की बात नहीं है क्योंकि इसको पूरी तरह थंडा होने के लिए हज्जारों करडों साल लगेंगे इसी प्रकार से जब कोई stars जो की sun से भी तीन गुना ज़्यादा बड़ा हो और उसका core run out of fuel हो जाए तो इसका जो इतना बड़ा gravitational force of attraction होगा वो shrink करना सुरू कर देता है उसके center के तरफ यानि कि इतना powerful gravitational force of attraction उसके center के तरफ pressure बराना सुरू कर देता है यानि कि इसका total marks collapse होके एक singularity में convert हो जाता है यानि कि इतना बड़ा stars जो की एक atom के size से भी छोटा बन जाता है और इतने छोटे से size में और space में बोल सकते हैं उसका सभी mark जब packed हो जाते हैं तब बनता है एक black hole black hole सच्चाई में एक hole नहीं है और नहीं एक खाली जगह यह एक ऐसा जगह है जहां huge amount of mass बहुत ही कम यानि कि एक point में packed होए है और इसी point को scientist singularity कहते हैं इतना छोटा सा point mass black hole को इतना strong बनाता है कि कोई भी चीच अगर black hole में आ जाती है तो इससे बाहर नहीं निकल सकते light की speed सबसे तेच है इसके बाबजूद अगर यह black hole में आ गया तब भी यह निकल नहीं सकता का मतलब क्या हो सकता है क्या black hole एक vacuum है और क्या यह सभी चीजों को attract करता है जो की इसके आसपास हो जी नहीं यह सच है कि इसका जो strong gravity है वो सभी चीजों को खिषता है लेकिन बाकी सभी अबजेक्ट्स ब्लैक होल को अर्बीट करते जैसे sun को अर्बीट करता है सब्सक्राइब इत्यास में ब्लैक होल हमेशा से एक most mysterious अबजेक्ट रहा है आज की दिन में साइंटिस्ट बहुत ही गहराई से study करने में लगे हुए हैं नासा जैसे और्गनेशन्स बहुत ही सारे information क्लेक्ट करने में लगे हुए फरेक्जामपूल 2019 में नासा का एक टीम ब्लैक होल का सबसे close photo लाने में सक्षम हुए थे जिसका size 4.5 petabytes था उम्मीद करते हैं काफी कुछ जानने को मिला हुआ इसी वीडियो के दो रान तो थैंक यू सो मुझ पर वाचिंग इस वीडियो वीडियो है बाब बाई